सो फाइनली गाइस नौ महीने के बाद आ गया है।
क्या बोला तूने?
रिलैक्स गाइस व्लॉग की बात हो रही थी। तो यार आ गया मैं फिर से एक नए व्लॉग के साथ, जिसमें आज हम लोग जा रहे थे यार विजिट करने Phool Bagh.
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
एंड थिंक व्हाट वो समय आ ही गया जब हमने अपने शुद्ध कदम को इस PhoolBagh की धरती पर रख दिया और उसी कदमों के साथ हम आगे बढ़ ही रहे थे और ये शानदार चीज़ देखी जो तो फाइनली वो समय आ गया था जब हम अपने कदम आगे बढ़ा ही रहे थे और हमने देखा ये काला तालाब जो कि काफ़ी शानदार और ख़तरनाक दिख रहा था।
मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल।
लेकिन इसी तालाब के बीच हमें एक चीज़ पसंद आई, वो क्या? ये गाड़ी, ये लोग नहीं। यस गाइस, गाड़ी की बात हो रही है गाइस। अब इसी गाड़ी को चलाने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हमने अब ठान ली है गाइस। ये है मेरा फेस गाइस, जो कि काफ़ी अच्छा दिखता है गाइस। रिलैक्स गाइस, फेस की बात हो रही है, समझे क्या?
निकल लौड़े पहली फुर्सत में निकल।
तो यार भाव की आज्ञा का पालन करते हुए हम अपने चरण को और नीचे ले जाके इस सेंटर पॉइंट पे ले जा रहे थे, जो कि इस तालाब के एकदम सेंटर पे लोकेट था। हम यहाँ का भी थोड़ा सा व्यू वगैरह ले रहे थे। हमने सोचा उसके बाद क्यों गाड़ी पे उतरा जाए, और वहीं पे हमने कुछ गौर फरमाया और दो माशूका अपने इश्क लड़ा रहे थे। यस गाइस, उसी की बात हो रही है। और हम उतर गए अपनी गाड़ी की ओर क्योंकि हमें दुनियादारी ज़्यादा मतलब नहीं। और अगर आपको लग रहा है पत्थरा का है तो रिलैक्स गाइस, ये प्लास्टिक का है। और ये है हमारी माशूका गाड़ी, यस गाइस, ऑरेंज ट्रैक्टर। तो इस पर फाइनली हम लोग बैठने वाले थे, जो कि काफ़ी मस्त लग रही थी गाइस, चलाने में भी काफ़ी अच्छी थी। और देख सकते हो ये हमारे दो खूबसूरत चेहरे, और इन्हीं चेहरों के साथ अब हम इस गाड़ी को आगे बढ़ाएंगे guys. Yes guys, relax guys, guys guys, sorry guys, क्या बात है ना, अपने को थोड़ी कमेंट्री नहीं आती गाइस। तो इसी के साथ हर हम लोग काफ़ी आगे बढ़ रहे थे, काफ़ी तेज़ अपने कदमों को चलाते हुए और इस गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए, क्योंकि हमने इस गाड़ी के लिए दिए थे साठ रुपये और हमें मिला था बीस मिनट का समय। और इस बीस मिनट के इंटरवल पे हमने अपनी गाड़ी को काफ़ी घुमाया, क्योंकि इसका अगला चक्का नहीं घूमता, इसलिए दोनों पीछे को बराबर घुमा रहे थे। और उसी बीच हमने क्यों ना सोचा किसी से क्यों ना एक रेस लगाई जाए और अपनी ताकत को आगे बढ़ाई जाए। ये तेरी बहन दी।
फाइनली हमने एक रेसर ढूंढ लिया, अब हम लोग की रेसिंग शुरू होने वाली है। पीछे
गाइस बारह साल बर्बाद गाइस, सीबीएसई में पढ़ने का क्या फ़ायदा, वो रेसर नहीं ओपोनेंट है guys, enemy guys, yes enemy. और हमारी रेस इसी के साथ स्टार्ट हो चुकी थी और शुरू में हम उनसे थोड़ा पीछे थे, फिर हमने अपने कदमों को थोड़ा फास्ट बढ़ाया और फिजिक्स का दिमाग दौड़ाया। इसी के साथ हमने आराम से अपने कदमों को चलाया और अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया। एंड देन थिंक क्या हुआ, उन लोगों की गाड़ी टकरा गई एक दूसरी बोट से और वो रेस वहाँ पे ही रद्द हो गई। लेकिन रिलैक्स गाइस, आप जानते हैं कि आप किसका व्लॉग देख रहे हैं और हम कभी कोई रेस हारते नहीं, और हम ये रेस
रेस तो जीत गए हैं। बस अब क्या है कि थक गए हैं थोड़ा सा।
तो यार फाइनली हमारे एनिमी की तरफ से हमको इनविटेशन आया फिर से एक न्यू रेस का। एंड देन वी डिसाइडेड कि यार हम ये रेस करेंगे और इस बार उनके मुंह पे उनकी हार को मार के
हाँ चलो। हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
और हमारी अगली रेस हो चुकी थी शुरू और फिर से हमने उसी कदमों को काम पे लगाया और उनको रेस में इस बार भी हम हरा ही देंगे क्योंकि हमारे कदम काफ़ी तेज़ चल रहे हैं। नहीं गाइस, वीडियो टू एक्स में गाइस, रिलैक्स गाइस। तो देख सकते हो और हम इसी के साथ आगे बढ़ गए हैं और इस रेस को ख़त्म कर दिया है क्योंकि इस बार हमने शॉर्ट रेस की गाइस, शॉर्ट रेस जो कि सिर्फ 15-20 मीटर की ही थी। और वो बगल से चिल्लाया आजा भाई, तो हम लोग चले गए। और ये है मेरी कुछ अगले व्लॉग की क्लिप्स। अगर ये वाला व्लॉग आपको चाहिए तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब और व्लॉग को लाइक करें।